Hello everyone, welcome back to our channel. दोस्तों, बैंक में FD करवाने पर हमें जो इंटरेस्ट मिलता है उस इंटरेस्ट पर बैंक्स TDS डिडक्ट करते हैं। TDS का मतलब होता है कि टैक्स आपकी इंटरेस्ट इनकम पर काट लिया जाता है और उसे एडवांस में ही गवर्नमेंट को जमा करवा दिया जाता है। अब अगर आप चाहते हैं कि आपकी एफडीज़ पर ये TDS ना काटा जाए या फिर जितना भी TDS काटा गया है वो आपको रिफंड मिल जाए, तो इसके तीन तरीके हैं। आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं कि किस तरह से FD पर TDS कटने से हम बचा सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले कुछ मेन पॉइंट्स जान लेते हैं कि TDS हमारे इंटरेस्ट इनकम पर क्यों काटा जाता है। दोस्तों, FD की इंटरेस्ट पर जो TDS काटा जाता है उस पर सेक्शन लगता है 194A। सबसे पहले हम इंडिविजुअल्स की बात करेंगे जिनकी एज 60 ईयर्स से कम की है, तो TDS काटा जाता है at the rate of 10% अगर उनकी इंटरेस्ट इनकम चालीस हज़ार रुपये से ज़्यादा हो जाती है एक फाइनेंशियल ईयर में। जैसे कि मान लेते हैं कि आपने 10 लाख रुपए की FD बनवाई है 6% के इंटरेस्ट रेट पर, तो साल भर का आपको जो इंटरेस्ट हुआ वो हो गया 60,000। अब क्योंकि ये चालीस हज़ार रुपये से ज़्यादा है तो 60,000 पर एट द रेट 10% आपका TDS डिडक्ट हो जाएगा, जो कि होगा छः हज़ार रुपये, और ये छः हज़ार रुपये गवर्नमेंट को जमा करवा दिए जाते हैं। तो आपको बैंक से जो इंटरेस्ट मिलेगा वो साठ हज़ार ना होके चौवन हज़ार ही मिलेगा, क्योंकि छः हज़ार काट के गवर्नमेंट को जमा करवा दिए गए। और अगर आपके पास पैन नंबर नहीं है, आपने बैंक में पैन नहीं दिया है, या फिर आपका पैन इनऑपरेटिव हो गया है। इनऑपरेटिव कब होता है? जबकि आपने पैन और आधार को लिंक नहीं किया हुआ है, तो आपका पैन इनऑपरेटिव हो जाता है। तो पैन इनऑपरेटिव है या फिर पैन है ही नहीं, तो उस केस में बैंक आपका TDS काटता है 20% के हिसाब से। अगर इंटरेस्ट इनकम चालीस हज़ार रुपये से ज़्यादा की हो रही है तो 20% के हिसाब से आपका बैंक TDS काट के जमा करवा देता है। और वो सभी लोग जिनकी की एज 60 ईयर से कम है उनको सेक्शन 80 TTA या फिर 80 TTB में इंटरेस्ट इनकम से कोई भी डिडक्शन नहीं मिलता है। 80 TTA में हमें सिर्फ सेविंग अकाउंट का डिडक्शन मिलता है और 80 TTB senior citizens के लिए है। तो अगर हम FD की बात करें तो इंडिविजुअल्स बिलो 60 ईयर्स के लिए इन दोनों ही सेक्शंस में income tax में कोई भी डिडक्शन नहीं मिलता है। अब बात करते हैं हम सीनियर सिटीजन्स या फिर सुपर सीनियर सिटीजन्स की। वो सभी लोग जिनकी एज 60 ईयर्स से अबव है उनका भी TDS डिडक्ट होता है at the rate of 10%, लेकिन कब? जबकि उनकी इंटरेस्ट इनकम पचास हज़ार रुपये से ज़्यादा है in a financial year. Senior citizens या फिर सुपर सीनियर सिटीजन्स के लिए फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ की लिमिट है। जो भी उनकी इंटरेस्ट इनकम है अगर वो पचास हज़ार रुपये से ज़्यादा हो जाती है तो बैंक उस पर दस परसेंट का TDS डिडक्ट करके गवर्नमेंट को जमा करवा देता है। यहाँ पर भी सेम कंडीशन है कि अगर पैन इनऑपरेटिव है या फिर पैन नहीं लगाया हुआ है तो TDS 10% के बजाय 20% डिडक्ट होता है। सीनियर सिटीजन्स को एक बेनिफिट दिया गया है कि सेक्शन 80 TTB में डिडक्शन ले सकते हैं income tax में।
तो TDS किस रेट पे कटता है और क्यों कटता है, क्या लिमिट है, ये हमने देख लिया दोनों ही केसेस में, जबकि आप इंडिविजुअल बिलो सिक्सटी ईयर्स हैं या फिर आप अबव सिक्सटी ईयर्स हैं। चलिए देखते हैं कि कौन से मेथड हैं जिनसे आप ये TDS बचा सकते हैं। एक तरीका तो ये है कि आप फॉर्म फिफ्टीन जी या फिर फिफ्टीन एच अपने बैंक में जमा कर सकते हैं। फॉर्म फिफ्टीन जी होता है इंडिविजुअल्स बिलो सिक्सटी ईयर्स के लिए और फिफ्टीन एच है सीनियर सिटीजन्स या फिर सुपर सीनियर सिटीजन्स के लिए। अगर इन फॉर्म्स को भर के बैंक में जमा कर दिया जाता है तो बैंक आपकी इंटरेस्ट इनकम पर कोई भी TDS डिडक्ट नहीं करते हैं। लेकिन इन फॉर्म्स को जमा करने की कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस हैं। ये फॉर्म बैंक में तभी जमा किए जाते हैं जबकि आपकी इनकम बिलो एग्जेम्पशन लिमिट है, यानी कि इंडिविजुअल्स बिलो सिक्सटी ईयर्स के लिए ढाई लाख रुपए से कम की इनकम, और अगर आप सीनियर सिटीजन हैं तो तीन लाख, और अगर आप सुपर सीनियर सिटीजन हैं तो पाँच लाख। अगर इस लिमिट से कम है आपकी इनकम तब आप फॉर्म फिफ्टीन जी या फिर फिफ्टीन एच अपने बैंक में सबमिट कर सकते हैं और आपका बैंक आपके इंटरेस्ट इनकम पर कोई भी TDS डिडक्ट नहीं करता है। ये फॉर्म्स आपको कब जमा करने होंगे? Beginning of the financial year. April में आप ये फॉर्म्स जमा करेंगे तो पूरे साल में आपका बैंक आपकी किसी भी इंटरेस्ट इनकम पर TDS डिडक्ट नहीं करेगा। कैसे जमा करेंगे? तो ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ही तरीके से जमा किया जा सकता है। ऑनलाइन अगर आप सबमिट करना चाहते हैं तो आप नेट बैंकिंग के थ्रू कर सकते हैं, और अगर आप ऑफलाइन करना चाहते हैं तो आप अपने बैंक की ब्रांच में जाके वहाँ पर फिजिकल फॉर्म भर के बैंक में सबमिट कर सकते हैं। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि अगर आपकी इनकम टैक्सेबल है, यानी कि ढाई लाख रुपए से ज़्यादा की है, अबव एग्जेम्पशन लिमिट है, तो आपको ये फॉर्म्स बैंक में जमा नहीं करने हैं। अगर आपने फॉर्म्स बैंक में जमा किए तो इससे आपको क्या नुकसान होता है? मान लेते हैं कि आपकी इनकम टैक्सेबल है और आप ट्वेंटी परसेंट के टैक्स स्लैब में आते हैं। अब क्योंकि आपने ये फॉर्म्स भर के बैंक में जमा किए हुए हैं तो बैंक आपकी इंटरेस्ट इनकम पर कोई भी TDS डिडक्ट नहीं करेगा। लेकिन क्योंकि आपकी इनकम टैक्सेबल है और आप ट्वेंटी परसेंट के टैक्स स्लैब में आते हैं तो जब आप आईटीआर फाइल करेंगे तो आपको चालान के थ्रू ये टैक्स का अमाउंट जमा करना पड़ेगा, और क्योंकि आपने देरी से ये टैक्स जमा किया है तो आपको इस पर इंटरेस्ट भी देना पड़ेगा। इसलिए अगर आपकी इनकम टैक्सेबल है तो ये फॉर्म्स जमा नहीं किए जाते हैं। ये फॉर्म सिर्फ उन्हीं लोगों के लिए बनाए गए हैं जिनकी income below the exemption limit है। इसके बाद दूसरा तरीका क्या है कि आप अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाइड कर सकते हैं, मतलब कि आप डिफरेंट डिफरेंट बैंक्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं, जिससे कि आपका जो इंटरेस्ट पोर्शन है एक पर्टिकुलर बैंक में चालीस हज़ार को एक्सीड ना कर पाए। या फिर अगर आप सीनियर सिटीजन हैं या सुपर सीनियर सिटीजन हैं तो ये जो इंटरेस्ट इनकम है ये एक बैंक के अंदर पचास हज़ार रुपये को एक्सीड ना कर पाए।
जैसे कि मान लेते हैं कि आपके पास 20 लाख रुपए हैं और आप उसे बैंक में FD करवाना चाहते हैं। अगर आप एक ही बैंक के अंदर FD करवा देते हैं तो इंटरेस्ट इनकम चालीस हज़ार रुपये से ज़्यादा हो जाएगी उस पर्टिकुलर बैंक में और बैंक TDS काट के गवर्नमेंट को जमा करवा देगा। इसके बजाय आप उस 20 लाख रुपए को डिवाइड कर सकते हैं चार बैंक्स में, जिससे कि हर एक बैंक में चालीस हज़ार रुपये का इंटरेस्ट एक्सीड ना हो पाए। इस केस में आपका TDS कोई भी बैंक डिडक्ट नहीं करेगा, क्योंकि ये जो इंटरेस्ट की लिमिट है ये पर बैंक बनाई गई है। अगर एक बैंक में चालीस हज़ार रुपये इंटरेस्ट इनकम एक्सीड होती है तभी TDS काटा जाता है। और अगर हम सिक्योरिटी की बात करते हैं तो बैंक में आपका जो भी रुपए जमा है उस पर आपको सिर्फ पाँच लाख रुपए की गारंटी मिलती है। इन केस बैंक में थेफ्ट हो जाता है या फिर कोई भी अनहोनी हो जाती है या फिर बैंक दिवालिया हो जाता है या बैंक बंद हो जाता है, तो DICGC जो कि गारंटी लेती है आपके बैंक में जमा रुपयों की, वो आपको सिर्फ पाँच लाख रुपए तक ही वापस करती है, भले ही बैंक में आपका कितना भी रुपया जमा हो। इसलिए बैंक में कोई भी इन्वेस्टमेंट करते समय आपको इस बात को भी बहुत ध्यान रखना चाहिए कि इन केस कोई भी मिसहैपनिंग होती है तो आपका सिर्फ पाँच लाख रुपए ही यहाँ पर सिक्योर है। इसके बाद बात करते हैं तीसरे मेथड की। अब मान लेते हैं कि इंटरेस्ट इनकम से आपका TDS डिडक्ट हो गया है, तब आप क्या करेंगे, तो उस केस में आप income tax return file कर सकते हैं और उस TDS के अमाउंट का रिफंड क्लेम कर सकते हैं। अगर आपकी और कोई भी इनकम नहीं है, सिर्फ इंटरेस्ट इनकम है, तो आप ITR 1 फाइल करेंगे। और अगर इंटरेस्ट इनकम के साथ साथ आपको शेयर्स की इनकम दिखानी है, आपको स्टॉक एक्सचेंज की इनकम दिखानी है या कैपिटल गेन दिखाना है, तब आप ITR 2 फाइल करेंगे। इंटरेस्ट इनकम को इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज के हेड में डिस्क्लोज करके उसके TDS का रिफंड क्लेम कर लिया जाता है। और इसके लिए ज़रूरी है कि आप अपनी ITR को फाइल करें। और ITR फाइल करने की लास्ट डेट है thirty first July assessment year 24-25 के लिए। इसके बाद कि हमें TDS का रिफंड कब मिलता है, अगर हमारी income below the exemption limit है, यानी कि ढाई लाख रुपए से कम की है, तो जितना भी हमारा TDS कटा है वो पूरा का पूरा हमें रिफंड हो जाता है और इसके लिए हमें ITR को फाइल करना है। या फिर आप सेक्शन 87 ए में रिबेट क्लेम करते हैं और आपकी इनकम बिलो 5 लैक्स आ जाती है, अगर आप ओल्ड टैक्स रिजीम में फाइलिंग कर रहे हैं तब भी आपको पूरा पूरा TDS वापस मिल जाता है। लेकिन अगर आप न्यू टैक्स रिजीम में जाते हैं, 87 ए का रिबेट हमें 7 लाख रुपए तक की इनकम पर मिलता है, तो अगर आपकी इनकम 7 लाख रुपए के अंदर आ जाती है तो पूरा पूरा TDS आपको रिफंड हो जाता है। तो ये ऐसे तीन तरीके हैं जिनका यूज़ करके आप अपने TDS को डिडक्ट होने से बचा सकते हैं और अगर TDS डिडक्ट हो गया है तो आप रिफंड क्लेम कर सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहा होगा। बने रहिएगा हमारे चैनल के साथ। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay safe and healthy. Bye bye.